आप सुरज निकलने से पहले अंधेरे में जण्डा नहीं ला जाएंगें अमेरिका के लोग के देश है और अपना जण्डा ऊपर रखें याद रखना चाहिए कि जो वेक्ति दहीने कंदे पे जण्डा को रखा है वो आंदोलन में सबसे आगे रहना चाहिए से हमारे एपी जे अब्दुल कलाम का जब निधन हुआ था हमारा जंडा जुग गिया था केस की आजादी का प्रस्ताव जैसे ही 22 जुलाई 1947 को संसद में गया था ब्रिटेन में जब boxes मुहर लग गया कि भारत जाद हो जाएगा तो 22 जुलाई 1947 को भारत के तिरंग वनुमती मिल गय इसраст संबीधान में ड्रिटेजं में क्या हुआ था बहिंया था हो गया वह बारत की अजादिय और फिक्स है तो हमारा तिरंगा हो गया भारत्य तिरंगिया का न Shh पिंगली वेंकईया ने किया इसकी लंभाई और चड़ाई में जो रेशीयो रहता है कितना होता है आपको पता ही होगा थree इस टू तू है लंभाई और चड़ाई किसको दरसाती है यह 24 घंडे को विकास को दरसाने के लिए जो ATM 24 घंटे खुले रहते हैं और हफता में साटों दिन चलते हैं 24,7 इसे लिखा जाता है 24 a.4l 34 आवर हम अपने राष्ट इर्मार के लिए बढ़ते रहे हरा रंग हरियाली को हरा रंग हरियाली को केसरिया बलीदान का सफेद रंग सांती के लिए हम कभी किसी देश पे लड़ाई वगरा नहीं करते हैं हमको अगर कोई मारेगा तो हम पूचेंगे ये बात तो कंफर्म है क केसरिया रंग किसे दरसाता है बलीदान का दरसाता है कुछ लोग कहते है केसरिया नहीं होगा कुछ लोग कहेंगे हरा नहीं होगा हरा क्या हरियाली कोई मिटा सकता है केसरिया के आसमान और सूरज के रंग को कोई बदला जा सकता है नहीं तो देखे हमारा जो है बलीदान क किस चीच के लिए बलिदान के लिए हरा रंग किस के लिए हर्याली के लिए हमारे देश हरा बरा है भाई मेरे देश की धरती इसमें गलती कैसे कर देता है लो लड़का सब हम बच्पन में छोटे थे तिरंगा बनाना था तो हमने गलती से क्या किया किसरिया को नीचे कलर कर द बढ़ा के हरीयाली जो होती है वो कभी उपर हरीयाली थोड़ी होती है आसमान में हरीयाली जब भी आएगी तो नीचे रहती है जमीन पर हरीयाली रहती है इसका मतलब हरा नीचे रहेगा और सूरज का रंग केसरिया होता है वो कहा जमीन पर रहेगा नहीं तो उपर रहेगा चोटे बच्चों को इससे ही समझाए जाता था हमने गलती कर दिया हमारा जंडा जंडा रूल के हिसाब से आप सूरज निकलने से पहले अंधेरे में जंड नहीं ला राएंगे। जब भी ज्हंडा ला राना है तो जब सूर्ज निकल जाए , सुर्योदय की रोस्नी में se рि की रोस्नी में , हमारी ज्हंडा का तोलन होना चाहिए , , झार चाहिए , फ्लाइघ हॉस्टिंग एकदम और जब सूर्ज ढलने लगे , तो हमारी जंडा का अपमान न हो, अंधेरे में हमारी जंडा को कोई देख न सके, हमारे वीरों के वलिदान को, हमारी मिटी के हरियाली को जब कोई देख न सके, तो हम लोग को जंडा क्या कर लिए जता है? सुरियास्त के बाद उतार लेना चाहिए. जंडा में नियम है कि आप कहा रहना चाहिए उपर रहना चाहिए राइट है इस तरह से इस तरह से लेकर मार्च करके चलेगा अब जैसे मान के चलिए कि अगर सैनिक हैं अगर हमारे देश के साइनिक हैं, तो साइनिक को प्रेड वगरा लंबी दूर तक नहीं रहना, अब मान के चले किसी को आंदोलन करके लेके जाना है जंडा, तो उसे क्या करना है, अपनी गाड़ी पर जंडा सबसे उचाराना चाहिए, अगर आप किसी धार्मी जंडे को इस साथ लगाना चाहते हैं, या भारत में रहकर किसी अन देश का जंडा लगाना चाहते हैं, तो कोई भी जंडा भारत के जंडा से उपर नहीं हो सकता, जैसे मान के चले किसी को अपना केसरिया जंडा लगाना है, किसी को हरा, किसी को लाल, किसी को गुराबी, किसी को कुछ भ अमेरिका में कहेंगे कि हमरे जंडा उपर रहेगा तो अमेरिका के लोग का देश वो अपना जंडा उपर रखेंगे तो बेवकुफी हो जाएगी आपका नियम अपने देश में लगता है अब एक चीज और ध्यान दीजेगा चलिए रूस के राष्कपती ब्लादीमीर रहना चीए तो जब कभी आप अपने देश में किसी दूसरे के जंडे को बराबरी रखते हैं जैसे आप जैसे कोई बी देशा पाकिस्टान वालन की बात नहीं कर भारत में रूस वगरा की बाद तो हमें क्या करना है उसको राइट साइड में रखना है अपने जंडे को कहा रखना है राइट सेडि अगर कोई आंदोलन या जैसे किसान अंदोलन चलना है तो किसी को अगर उसमें तीरंगा ले के जाना है और अगर दाहिनी हाथ से उठाके जिए वह आंदोलन में सबसे आगे रहना चाहिए अंदोलन में क्या रहना चाहिए सबसे आगे रहना चाहिए और जंडा कभी भी जमीन से टच नहीं होना चाहिए इससे हमारे जंडे की क्या हो जाएगी बेस्ती होगी जंडा ऐसे तो उसे दाहिना हाथ रखके जंडा को हमेसा उपर लेके रखना है लेकिन जब देश का जो देश प्रेम नहीं कर सका उसको तुटको सुसाइट करके मर जाना चीए क्योंकि यार एक जानवर को भी अपने खुटा से बहुत प्रेम होता है जहां उसे बांधा जाता है उसे वह बहुत प्रेम करता है वहां उसों गंदा नहीं करता है और कैसे लोग हमारे देश को लोग उल्टा सिधा बोल देते हैं हम अपने जंडे का देखे एक जाने अंजाने में कभी हो गया जैसे कभी हम छबी जनवरी को आप देखेंगे सड़क पर कभी कोई तिरंगा गिर गया है तो कोई जानबुच क चीज हमेशा आगी रहना चाहिए लेकिन कभी कभी हमारे देश पर बहुत बुरा संकट आ जाता है जब कभी भी देश पर बुरा संकट आता है तो जंडा को उल्टा लहरा दिया जाता है वही हमारे देश का जंडा सबसे अच्छा रहा जाता है तिरंगा बाते अलग है भा मेडम भीखाजी कामा एक सेलूट उस बीर महिला के लिए भारतिय स्वतनता की जननी का आ जाता है मेडम भीखाजी कामा को तिरंगा जंडा ला रहा दिया तो 1907 में जब हम गुलाम थे तब लोगों ने देखा कि यह किसका जंडा है तो पता चला कि भाया यह देश भारत का य यह जो जंडा ऐसे सीधा है अगर हम इसे ऐसे कर देंगे जंडा को तो टेबल कूर्सी पे जब जंडा रहता है तो दो जंडे ऐसे रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है तो दो जंडे अगर तीर्चा हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है जैसे यह देखिया है अभी कोई दिकत नहीं है, अभी कोई दिकत नहीं है, लेकिन अगर हमारे राष्टिय एसमारक जैसे सुप्रीम कोट से राष्टपती भवन इस अप पे, अगर जो ज़ंडा सीधा लगता है, वहां का ज़ंडा तीर्चा नहीं होना चाहिए, जैसे राष्टपती भवन का ज़ंडा है, अ से हमारे एपई ज बहुत बड़े व्यक्तिकी जब निधन हो दिखाने के लिए हमारा पूरा देश आसूख में डूबा हुआ है हम अपने ज़ंडे को क्या करते हैं जुका देते हैं अब एक होता है उल्टा जंडा उल्टा जंडा का मतलब ऐसे नहीं होता है कि लकड़िया उपर कर देंगे यह उल्टा जंडा नहीं है उल्टा जंडा का सेंस क्या होता है कि केसरिया कहां हो जाएगा नीचे केसरिया क्या हो जाएगा नीचे अग्री सुनामी आप बादारी महतेफा स्ट। आपिut अबसे sentiments, पिए आपल वे इनका गुजरना हमारे लिए बहुत बड़ा पहती हो भग्मान न करे हमारे जंडा कभी उल्टा हो ऐसा कोई संकट ना आए देश पर भग्मान इस पे सल ध्यान दीजेगा हमारे देश का जंडा सीधा ही रहे